Hello friends, welcome to Amazingkitchenrecipes. तो आज इस वीडियो में मैं आपके संग बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये एक healthy breakfast recipe में पराठों की रेसिपी है जो बहुत ही हेल्दी है, साथ-साथ में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पे मैंने एक कट्ठी मेथी ली थी और मेथी के मैंने डंठल हटा के केवल पत्ते लिए हैं और इन्हें अच्छे से वॉश करके सुखा लिया है। अब मैं एक बर्तन में ले रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा। इसी के साथ में मैं ऐड कर रही हूँ इसमें एक कप रागी का आटा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ी सी अजवाइन, हाफ टी स्पून जितनी, क्रश करके इस तरीके से हाथों से। और इसी के साथ में अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ जिंजर एंड ग्रीन चिली बिल्कुल फाइनली चॉप्ड। तो यहाँ पे मैंने अदरक और लहसुन को बिल्कुल बारीक काट करके लिया है। अब मैंने एक अनियन लिया है, एक प्याज लिया है, इसे भी मैंने बिल्कुल बारीक कट करके लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा धनिया की पत्ती। इसी के साथ में मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक यानी सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। थोड़ा सा रेड चिली पाउडर मैं ऐड कर रही हूँ इसमें। अब मैं इसमें मेथी ऐड करूँगी। तो मेथी को मैंने रफली चॉप्ड कर लिया है और मेथी में पानी नहीं होना चाहिए। और बस मेथी को अच्छे से आटे में मिक्स करेंगे। अभी पानी नहीं ऐड करेंगे, पहले मेथी को अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे जो मेथी है वो अच्छे से आटे में मिक्स हो गई है। तो बस अब मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक टाइट सा डो तैयार करूँगी। आपको ध्यान देना है कि आपको टाइट सा डो ही तैयार करना है, क्योंकि क्या होता है कि जब मेथी और जो अनियन इसमें डली हुई है वो जब, अ, सॉल्ट के साथ में मिलते हैं तो पानी छोड़ते हैं। तो अगर आप ज़्यादा पानी पहले ही डाल देंगे तो आपका जो ये डो है, अ, पराठों का वो गीला हो जाएगा। तो बस ये जो डो है ये बस बिल्कुल तैयार ही हो गया है। इसे थोड़ा सा नीड और कर लेंगे अच्छे से और बस अब इससे बनाएंगे पराठे। तो जब आपको पराठे बनाना हो तभी आप इसका डो लगाएं, पहले से लगा करके ना रखें, नहीं तो डो बहुत गीला हो जाएगा और फिर आप अच्छे से रोल नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ मैंने डो का एक छोटा सा पीस लिया है और इस तरीके से पेड़ा बना करके थोड़ा सा मैं आटा डस्ट कर रही हूँ सूखा, और बस अब इसे रोल कर लेंगे। तो बस आप जैसे पराठे रोल करते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको इनको रोल करना है। तो बस ये अच्छे से रोल हो गया है और मैंने तवा चढ़ा करके रखा हुआ है। तो तवा गर्म हो गया है तो मैं इसमें paratha डाल रही हूँ और इसे थोड़ा होने देते हैं और तब तक मैं एक और paratha बना करके तैयार कर लेती हूँ। तो जब भी आप पराठे बनाएं तो लो मीडियम फ्लेम में बनाएं और धीरे-धीरे से उनको टोस्ट करें, उन्हें सेकें, तो पराठे बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो बस सेम प्रोसेस से आपको दूसरा paratha भी तैयार कर लेना है।
तो ये देखिए जो डो है ये अच्छे से टाइट है, इसीलिए पराठों को रोल करने में कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है और ना ही बहुत ज़्यादा मैं आटा डस्ट कर रही हूँ। तो बस आपको डो बनाते समय ध्यान देना है कि डो आप टाइट बनाएं और जब आपको पराठे बनाना हो तभी आपको डो बनाना है। तो ये एक और paratha तैयार हो गया है सिकने के लिए। तो यहाँ पे ये जो paratha है इसे मैं फ्लिप कर लेती हूँ और मैं इसे घी लगा करके टोस्ट करूँगी। तो आप चाहे तो ऑयल से भी बना सकते हैं, बट ये जो पराठे हैं ये घी से ही बहुत अच्छे लगते हैं। आप बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। तो बस इस तरीके से मैंने दोनों तरफ घी लगा दिया और मैं इसे मीडियम लो फ्लेम में अच्छी तरीके से टोस्ट करूँगी, अच्छी तरीके से सेक लूँगी। इस तरीके से प्रेस करते हुए बस आपको इनको बहुत अच्छी तरीके से सेकना है दोनों साइड से। तो बस ये paratha बन करके तैयार हो गया है। और जो दूसरा paratha मैंने रोल किया था उसे भी मैं डाल दूंगी और सेम प्रोसेस से उसे भी मैं इसी तरीके से टोस्ट कर लूँगी। तो बस इसमें भी दोनों साइड से घी लगा देंगे और इसे भी बहुत अच्छी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम में टोस्ट कर लेंगे या सेक लेंगे। तो बस ये जो दूसरा paratha है ये भी बन कर के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो बस अब मैं पराठों को कर रही हूँ सर्व। तो मैं इन्हें वाइट बटर के साथ में, साथ में थोड़ी सी ग्रीन चटनी भी रख रही हूँ। तो इन्हें ग्रीन चटनी और वाइट बटर के साथ में सर्व करिए, ये बहुत ही यमी लगते हैं। अगर आप मेरी ग्रीन चटनी का वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे शॉर्ट वाले सेक्शन में जा कर के देख सकते हैं। तो बस इन्हें इसी तरीके से गर्मा गर्म सर्व करिए, खुद भी खाइए, दूसरों को भी खिलाइए। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट, और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you for watching video.